एलेवेंथ jpsc परीक्षा को लेकर नोटिफिकेशन अभी नहीं निकला है, लेकिन छात्र अभी से परेशान है, खास करके उम्र सीमा में छूट को लेकर। और आज कैबिनेट की बैठक थी, कैबिनेट की बैठक के बाद कई छात्र, कई अभ्यर्थी मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से मुलाकात करने के लिए पहुंचे थे। उन्हीं में से कुछ हैं हमारे साथ। देखिए, ये पेपर लेकर मुख्यमंत्री से इन्होंने मुलाकात किया और इसमें लिखा है कि आगामी एलेवेंथ संयुक्त असैनिक सेवा प्रतियोगिता परीक्षा में अधिकतम उम्र सीमा में छूट के संबंध में, तो अभी परीक्षा होगी या नहीं होगी यही तय नहीं है।
हाँ, बिल्कुल होगी सर। जैसा सरकार और आयोग का जो सुगबुगाहट है उस हिसाब से तो लग रहा है कि नोटिफिकेशन बहुत ही जल्द आने वाली है। चूँकि नियमावली जो था वो संशोधन भी हो करके आ गया है कार्मिक की तरफ से। जो कमेटी गठित हुई थी उसका जो है ये आ गया है। तो उम्मीद है कि बहुत ही जल्द इसी महीने में वैकेंसी आ जाएगी। तो इसी हम लोग चाह रहे हैं कि जैसे सेवन्थ JPSC जो आया था उस समय अधिकतम उम्र की गणना एक अगस्त 2016 किया गया था।
आप लोग क्या चाह रहे हैं?
तो हम लोग चाह रहे हैं कि जो नेक्स्ट JPSC आए उसमें एक अगस्त 2017 करते हुए हम लोगों को मौका मिलना चाहिए एग्ज़ाम में बैठने का। बस हम लोग यही चाह रहे हैं।
मतलब आप लोग कह रहे हैं कि कई लोगों का उम्र जो है वो गुजर गया है इंतजार करते करते, इसीलिए उनको छूट मिलना चाहिए।
जी बिल्कुल मिलना चाहिए। चूँकि राज्य गठन हुए तेईस साल हो गया है, लेकिन अब तक सिर्फ सात JPSC हो पाया है, अभी तक सात बार ही एग्ज़ाम हो पाया है। तो इस तरह हम लोग को पर्याप्त अवसर अभी तक नहीं मिल पाया है। तो इसीलिए मैं सरकार से कहूँगा कि हम लोगों को उम्र सीमा में छूट देते हुए हम लोगों को अवसर प्रदान किया जाए ताकि हम लोग राज्य के ही राज्य के लिए हम लोग सेवा कर पाएँ।
तो आप लोग को क्या लगता है कि अभी छूट नहीं दिया जा रहा है, अभी जो निकलेगा वो फ्रेश के हिसाब से निकलेगा?
जी, जैसा कि जो हम लोग जो नियमावली पढ़े हैं उसमें यही है कि जो विज्ञापन वर्ष होगा उसका एक अगस्त 2024 या 23 इस तरह से मतलब आने का है नोटिफिकेशन, मतलब मिनिमम उम्र की गणना। और हो सकता है अधिकतम उम्र की गणना उसी से हो जाए। तो अगर अधिकतम उम्र की गणना हो जाएगी इस तरह से तो हम लोग फिर बाहर हो जाएंगे, कहीं के ना रहेंगे, ना घर के ना घाट के।
तो आप ये उम्र में अगर छूट नहीं दिया जाए तो आपको क्या लगता है कि कितने स्टूडेंट बाहर हो जाएंगे? लाखों बाहर हो जाएंगे?
लाखों बाहर हो जाएंगे। और सबसे बड़ी बात ये है सर, जो अभी जो कमेटी ये खांगते खांगते कमेटी के अकॉर्डिंग ये प्रेस्क्राइब्ड है कि मिनिमम एज जिस साल आएगा और मैक्सिमम एज भी जिस साल आएगा उसी के विज्ञापन वर्ष में रहने वाली है, और उसका मैक्सिमम एज है थर्टी फाइव ईयर। और और भी इंडिया के जितने भी मैक्सिमम स्टेट है सबका पीसीएस का एज लिमिट है फोर्टी ईयर या thirty eight, minimum thirty eight forty अगर हम सही सही हैं तो। और हमारा state one of the sir ज़्यादा डेवलप्ड स्टेट तो है नहीं झारखंड, ये ट्वेंटी थ्री या ट्वेंटी फोर्थ में आता है बैकवर्ड में। और यहाँ पर सर अगर इतने गैप गैप में एक तो JPSC कंडक्ट होती है, उसमें भी मैक्सिमम एज लिमिट आपका थर्टी फाइव है। और और सब जैसे हरियाणा है उसका फोर्टी टू है, उत्तराखंड फोर्टी टू है, यूपी यूपी का फोर्टी है और बिहार का थर्टी सेवन है। और ये तो उससे होता क्या है कि हम बच्चों को पर्याप्त अवसर और सब स्टेट में जो बच्चों को मिल रहा है, हम हम लोग के बच्चे को नहीं मिल पाता है। तो एक जो बैकवर्ड स्टेट होने के साथ हम लोग को तो और ज़्यादा अवसर देना चाहिए था, और यहाँ पे सीधे हम लोग का ये मतलब अतिक्रमण हो रहा है एक तरह से।
तो अभी क्या मुलाकात हो पाई मुख्यमंत्री जी से?
नहीं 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 मुख्य नहीं मिल पाए नहीं
नहीं मिल पाए। कोई बातचीत किसी से, नेता मंत्री से,
ऐसे नहीं मुख्यमंत्री से मिलना चाहे लेकिन सुरक्षा कर्मी जो है रोक दिए और कल हो सकता है मिल पाए।
किससे बात हुई है?
अभी बेरमो विधायक अनूप सिंह सर से बात हुई तो उन्होंने अपना नंबर दिया है और बोला है कि बोले हैं कि सीएम साहब से कल या परसों में हम मुलाकात करवा देंगे। और इरफान अंसारी सर से भी बात हुई तो उन्होंने भी आश्वासन दिया है कि हम चीज़ों को समझ रहे हैं, हमारा संज्ञान में है, तो हम लोग इस विषय पर सोच रहे हैं। और कल रात में हम लोग आलमगीर सर से मिले थे, मंत्री सर से, तो उन्होंने भी आश्वासन दिया है कि हम इस विषय को जान रहे हैं और इसको हम लोग गंभीरता से सोच रहे हैं।
क्या बोल रहे थे आप?
मैं बोला तो कि हम लोग बहुत ऑप्टिमिस्टिक हैं कि हमारे सीएम साहब हमारे युवा जो पूरा बात सुनेंगे और इस विषय में हमारे संज्ञान को लेते हुए पॉजिटिव स्टेप जरूर लेंगे।
The followup.in. Like, share, and subscribe.